नमस्कार, मैं निकिता शुक्ला, india hot topics में आप सभी का स्वागत है। चलिए बात करते हैं आज की entertainment से जुड़ी बुलेटिन का। सत्तर के हुए सुपरस्टार रजनीकांत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत स्टार्स ने दी बधाई। साउथ इंडस्ट्री में भगवान का दर्जा पा चुके मेगा स्टार रजनीकांत शनिवार के दिन अपना सत्तरवां जन्मदिन मना रहे हैं। रजनीकांत ने अपनी स्टाइल और एक्टिंग से दर्शकों के दिलों में खास जगह बनाई है। दुनिया भर में उनकी फैन फॉलोइंग है। खास बात तो ये है कि हर जनरेशन के लिए वे एक रोल मॉडल रहे हैं और उन्हें लोगों का भरपूर प्यार मिलता आया है। आज इस खास मौके पर भी एक्टर को हर तरफ से बधाइयां मिल रही हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई स्टार्स ने रजनीकांत को शुभकामनाएं दी हैं। कंगना की वजह से दिलजीत किधर है, कर गया ट्रेंड, सिंगर ने दिया मजेदार जवाब। एक्ट्रेस कंगना रनौत का सिंगर दिलजीत दोसांझ पर हमला करने का सिलसिला जारी है। एक बार के लिए दिलजीत जरूर अब शांत पड़ गए हैं, लेकिन कंगना की तरफ से लगातार बयान दिए जा रहे हैं। खुद कंगना रनौत ने भी एक ट्वीट कर न सिर्फ इस ट्रेंड को मजबूत कर दिया बल्कि दिलजीत पर भी निशाना साधा। अपनी एक फोटो शेयर करते हुए कंगना ने लिखा, हैदराबाद में बारह घंटे की शूटिंग के बाद मैं चेन्नई के लिए रवाना हो गई। वैसे मैं येलो ड्रेस में कैसी दिख रही हूँ? कंगना ने ये ट्वीट कर फिर दिलजीत पर तंज कस दिया, लेकिन इस बार दिलजीत ने भी मजेदार पलटवार कर दिया है। उन्होंने उन तमाम लोगों को जवाब दिया है जो लगातार पूछ रहे हैं कि दिलजीत किधर है। किसानों के समर्थन में उतरे अभिनेता धर्मेंद्र, कहा उनका कष्ट देखा नहीं जाता, जल्द कुछ करे सरकार। bollywood एक्टर धर्मेंद्र देओल ने एक बार फिर किसानों के समर्थन में ट्वीट किया है। धर्मेंद्र ने कहा कि मैं अपने किसान भाइयों की पीड़ा को देखकर बहुत दुखी हूँ। सरकार को तेजी से समाधान करना चाहिए। इससे पहले भी धर्मेंद्र ने किसानों के समर्थन में ट्वीट किया था। हालांकि यह ट्वीट बाद में डिलीट कर दिया गया था, जिसको लेकर धर्मेंद्र ट्रोल हुए थे। बता दें कि इंडस्ट्री के कई स्टार्स किसानों के समर्थन में ट्वीट कर रहे हैं। एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा को भी किसानों की स्थिति देख बहुत दर्द हो रहा है। गली बॉय के बाद फिर आलिया भट्ट संग नजर आएंगे रणवीर सिंह, दो हज़ार इक्कीस में शुरू होगी शूटिंग। bollywood एक्टर रणवीर सिंह ने पिछले कुछ सालों में अपने अभिनय की विविधता से न सिर्फ दर्शकों को प्रभावित किया है, बल्कि उन्होंने फिल्म निर्देशकों का भरोसा भी जीता है। एक्टर के पास इस समय यूं तो कुछ प्रोजेक्ट्स पहले से ही हैं, अब इस लिस्ट में एक फिल्म और जुड़ती नजर आ रही है। सूत्रों की माने तो एक बार फिर से रणवीर सिंह आलिया भट्ट के साथ स्क्रीन शेयर करते नजर आएंगे। इस बार इन दोनों को एक साथ सिल्वर स्क्रीन पर लाने का जिम्मा करण जौहर ने उठाया है। फिल्म को लेकर ज्यादा जानकारी फिलहाल सामने नहीं आई है। इसकी शूटिंग साल दो हज़ार इक्कीस में शुरू की जाएगी। बिग बॉस हाउस में हुई राखी सावंत की धमाकेदार एंट्री, ये एविक्टेड खिलाड़ी भी आए वापस। बिग बॉस के शुक्रवार के एपिसोड की शुरुआत काफी शांत माहौल से हुई, लेकिन फिर हुआ वो दमदार धमाका जिसका फैंस को बेसब्री से इंतजार था। शो में हुई राखी सावंत की एंट्री और साथ ही अली गोनी व निकी तंबोली भी एक बार फिर से वापस आ गए। राखी सावंत ने घर में घुसते ही सबसे पहले अर्शी खान को निशाने पर लिया। राखी ने साफ कहा कि क्योंकि विकास सॉफ्ट टारगेट है, इसलिए अर्शी उन्हें निशाना बना रही हैं। विकास गुप्ता को राखी ने अपना भाई कहा, जिसके बाद अर्शी खान ने कहा कि वो भी देखेंगी कि कब तक राखी सावंत विकास को उनसे बचा पाती हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो रखिए अब हर खबर पर अपनी नजर india hot topics के साथ। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और देखते रहे देश भर के लेटेस्ट अपडेट्स। धन्यवाद।